अर्विंद केजरिवाल नश्ट करने के लिए आए हुए, वो नश्ट करते हैं बीजेपी के मनुच तिवारी का कहना है कि अर्विंद केजरिवाल नश्ट करने के लिए आए हुए है ठीक ही तो कह रहे हैं भाजपा के मनुच तिवारी अर्विंद केच्रिवाल दिल्ली नश्ट ही तो करने आये हैं सालों से डिसकॉम का घाटा 11,000 करोण पहुच गया था वो सिर्फ तीन सालों में 3,000 करोण कम हो गया घाटा कम करने से दिल्ली नश्ट ही तो कर रहे है अर्विंद केजडिवाल सालों से दिल्ली वाले महंगी बिजली और पानी के बोच तले दबे हुए थे अब 14 लाग से ज़ादा दिल्ली वालों का बिजली का बिल जीरो आया हर घर को महीने का 20,000 लीटर पानी मुफ्त मिल रहा है ऐसा करके दिल्ली नश्ट ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजडिवाल सालों से दिल्ली के जिस मेडिकल इंफ्रस्ट्रक्चर की कमर तूटी हुई थी उसे दुरुस्त कर दिल्ली की हर गली में दिल्ली वालों के लिए मुफल्लक लिनेक बनवा कर दिल्ली नश्ट ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजडिवाल सालों से दिल्ली के सरकारी स्कूल जिनहें लोग नीची नजरों से देखते थे उनहीं सरकारी स्कूलों को पूरे देश ही नहीं पूरी दुनिया के लिए मॉडल स्कूल स्ट्रक्चर बना कर दिल्ली नश्ट ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजरिवाल दिल्ली में अनाधारिक कलोनीज में रहने वाले 50 लाक से ज्यादा लोग जो सालों से नियाय को तरस रहे थे उनहें नियाय दिलाकर दिल्ली नश्ट ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजरिवाल 1998 में सिगनेचर ब्रिज का प्लैन बना मगर सब बारी बारी इसका पैसा खाते रहे सिगनेचर ब्रिज को रेकॉर्ड टाइम में पूरा करके दिल्ली निष्ठ ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजरिवाल दिल्ली की लाखों महीलाएं स्कूल कॉलिज जा सकें अपने काम पर जा सकें, पैसा कमा सकें और बचा भी सकें इसके लिए दिल्ली की सभी बसों में फ्री राइड देकर दिल्ली निष्ठ ही तो कर रहे हैं अर्विंद केजरिवाल दिल्ली वासियों को दिल्ली की पहली ब्रश्ट चार मुख सरकार दी समय से पहले फ्लाइवर बना, पूरा देश जब प्यास के दामों से रो रहा था तब ही दिल्ली में सबसे सस्ती प्यास दिल्वाना दिल्ली के अस्पतालों को बहतर करना, महला क्लीनिक खोले ताकि इलाज उनके घर तक पहुँच जाए परिवार के बड़े बेटी की तरहां एक्सिडेंट विक्टिम्स के लिए हॉस्पिटल में फिरी इलाज करा आज दिल्ली के सरकारी स्कूल किसी बड़े देश की युनिवस्टी से कम नहीं लगते पॉजिशन कम करने के लिए और इवन स्कीम चलाना और ना जाने क्या-क्या अरविन केजरिवाल ने दिल्ली को नश्ट करने के लिए किया तो पूरे भाजपा की तरफ से अनुरोध है अरविन केजरिवाल जी दिल्ली को नश्ट मत कीजे और भाजपा को आने दे जिससे वो बिजली के दाम वापस बढ़ा सके डिसकॉम को घाटे में ला सके अनाधारिक कलोनीज के लिए जो पैसा है वो उसे खा सके बहतर सरकारी स्कूलों को बरबाद कर प्राइवेट स्कूल्स को फाइदा पहुचा सके सडके भाजपया सिर्फ अपने घरों के बाहर की ठीक करवा सके इमानदार सरकार की किसे जरूरत है भाजपा प्रश्टचार का परचम लहरा सके तो प्लीज केजरिवाल जी दिल्ली को आप नश्ट ना करें और भाजपा को मौका दे दिल्ली नश्ट करने का